diwali हो, होली हो या कोई बर्थडे पार्टी हो, ऐसे मौक़ों पे mobile की battery से जलने वाला jhalar खुद से बनाकर अपने दरवाजे पर यदि लगा देंगे तो आपके दरवाजे की शोभा बढ़ जाएगी। देखिए, देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरीके का mobile की battery या चार्जर से जलने वाला jhalar kaise बनाते हैं और इसके लिए कौन-कौन से सामान की ज़रूरत पड़ेगी, चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें कुछ आर जी बी एल ई डी की ज़रूरत पड़ेगी। यह है Multi Color LED bulb. वैसे तो यह तीन कलर में जलता है, लेकिन लोग बोलते हैं कि इसमें से सात कलर निकलता है। तो सब मिला जुला के आप इसे Multi Color LED bulb कह सकते हैं। ये एलईडी बल्ब मार्केट में आपको लगभग दो रुपये का मिल जाएगा। पिछले साल जब मैंने इस एलईडी बल्ब को ख़रीदा था तो मुझे एक एलईडी बल्ब डेढ़ रुपये का मिला था, लेकिन इस साल लॉकडाउन के चलते इस एलईडी बल्ब का रेट जो है बढ़ गया है। ये एक एलईडी बल्ब मुझे दो रुपये का मिला है। इस तरीके का रबर या प्लास्टिक का आपको पाइप चाहिए और ये पाइप इतना मोटा होना चाहिए जिसमें कि ये एलईडी बल्ब अच्छे से फिट हो सके। इसके अलावा हमें इस तरीके का कुछ वायर चाहिए। ये वायर बिल्कुल पतला है, ज़्यादा मोटे वायर की यहाँ ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ ही साथ इन एलईडीज़ को इन वायर में कनेक्ट करने के लिए इस तरीके का हमें सोल्डरिंग आयरन की ज़रूरत पड़ेगी और कुछ रांगा की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि इन एलईडी को इस वायर में कनेक्ट कर सकें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन सभी एलईडी को इस battery की मदद से चेक कर लेंगे कि सभी एलईडी सही प्रकार से जल रही हैं कि नहीं, क्योंकि यदि आप बिना चेक किए ही पूरा प्रोजेक्ट बना लेंगे तो बनाने के बाद हो सकता है आपको पता चले कि इनमें से कोई एलईडी फ्यूज है, तो बाद में समस्या होगी, फिर उस एलईडी को निकालना पड़ेगा, नई एलईडी को डालना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि पहले ही हम सभी एलईडी को चेक कर लें। और इस एलईडी में दो कांटा होता है, यानी दो वायर होते हैं। ये जो बड़ा वाला वायर होता है वो प्लस होता है और छोटा वाला माइनस होता है। तो इस बात का आप ध्यान दीजिए। इसी के हिसाब से हम सभी एलईडी को बारी-बारी से चेक कर लेंगे। एलईडी के बड़े वाले कांटे में हम लाल तार जोड़ेंगे और छोटे वाले कांटे में ब्लैक तार जोड़ेंगे। इसी प्रकार से सभी एलईडी को हम चेक कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने इन एलईडी को चेक कर लिया है और कुछ एलईडी जो है बच गई हैं। दरअसल मुझे इतने ही एलईडी का ज़रूरत है, इसलिए मैंने केवल इतने ही एलईडी को चेक किया है। बाद में जब ज़रूरत पड़ेगा तो इन एलईडी को भी मैं चेक कर लूँगा।
अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो पाइप है इसको हम इस तरीके से मोड़ कर देख लेंगे कि कितना मोड़ने पर सही आकार बन जाएगा। मैं यहाँ पर इतना गोलाई करूँगा, आप चाहें तो बड़ा गोला कर सकते हैं, लेकिन मैं मीडियम साइज़ का रहने दूँगा। तो इसी निशान पर हम इस पाइप को काट लेंगे। देखिए इस तरीके से हम पाइप को काट लेंगे।
और उसके बाद जो बाकी बचा पाइप है उस सभी पाइप को हम इसी के बराबर में काट लेंगे। काटने के बाद दोनों तरफ यदि हम एलईडी लगा देते हैं तो एलईडी लगाने के बाद देखिए इस तरीके से दिखाई देगा। अभी हम क्या करेंगे, जितने टुकड़ों की ज़रूरत है हमें उतना टुकड़ा इस पाइप में से काट लेंगे। देखिए इस तरीके से पूरे पाइप को हम इसी बराबर के हिस्से में काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी पाइप को बराबर टुकड़ों में काट लिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो वायर है सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने दरवाजे के पास जाएंगे और इस वायर को नाप लेंगे कि हमारे दरवाजे पर लगाने के लिए कितने बड़े वायर की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम देख लेंगे कि इस वायर में हमें कितना एलईडी लगाने की ज़रूरत है, उसके हिसाब से हम बराबर हिस्से में करके काट लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने पूरे वायर को बराबर हिस्से में काट लिया है। अब इसके बाद हम इस तार में से आगे वाले हिस्से को थोड़ा-थोड़ा छील लेंगे ताकि सोल्डरिंग करने के काम आए। अब हम दोबारा क्या करेंगे, लाल वाले तार में लाल और काला वाले में काला को जोड़ देंगे। देखिए इस प्रकार से हल्का सा जोड़ देंगे ताकि सोल्डरिंग करने में हमें कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर मैंने सभी तार को आपस में जोड़ लिया है। देखिए लाल वाले में लाल और काला वाले में काला को इस प्रकार से जोड़ लिया है। ये जो तार है एक एक जगह पे हमें दो दो एलईडी को फिट करना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो एलईडी है, एलईडी का जो दोनों कांटा है ये थोड़ा बड़ा बड़ा है, इसको हम काट के छोटा कर लेते हैं। लेकिन काटने से पहले आपको एक बात का ध्यान देना है कि एलईडी में जो बड़ा वाला कांटा है उसको थोड़ा सा बड़ा रखना है और जो छोटा कांटा है उसको थोड़ा सा काट के छोटा कर देना है। उसके हिसाब से सभी एलईडी के कांटे को हम काट लेंगे। अब इस एलईडी को हम इस तार में इस प्रकार से ज्वाइंट कर देंगे और एक एक जगह पे हम दो दो एलईडी को लगाएंगे। और एलईडी को तार में कनेक्ट करने से पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन सभी तार में थोड़ा थोड़ा पहले ही रांगा लगा देंगे ताकि जब हम एलईडी को इसमें लगाएं तो हमें ज़्यादा परेशानी ना हो, आराम से एलईडी लग जाए। तो चलिए पूरे तार में हम इस प्रकार से रांगा को लगा लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने पूरे वायर में जहाँ जहाँ वायर कटा हुआ है सभी वायर में हमने थोड़ा थोड़ा रांगा लगा दिया है। इसी प्रकार से हम सभी एलईडी में भी रांगा को लगा लेंगे। देखिए इस प्रकार से हम सोल्डरिंग आयरन और रांगा की मदद से सभी एलईडी में थोड़ा थोड़ा रांगा लगा लेंगे ताकि बाद में तार के साथ इसे जोड़ने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर हमने एलईडी में भी रांगा को लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस वायर में इन एलईडी को जोड़ेंगे।
तो इन वायर में एलईडी को जोड़ने के लिए ये जो एलईडी का बड़ा कांटा है हम लाल वाले तार में जोड़ेंगे और जो छोटा कांटा है इसे हम काले वाले तार में जोड़ देंगे। देखिए इस प्रकार से एक एलईडी जोड़ने के बाद हम दूसरे एलईडी को भी इसी प्रकार से जोड़ लेंगे। दूसरे एलईडी का जो बड़ा वाला कांटा है लाल वाले तार में और जो छोटा कांटा है उसको हम काले वाले तार में जोड़ देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सभी एलईडी को पूरे वायर में कनेक्ट कर दिया है। देखिए इस प्रकार से आपको भी लगा देना है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास कटा हुआ पाइप है उस कटे हुए पाइप के एक सिरे को एक एलईडी में और दूसरे सिरे को दूसरे एलईडी में देखिए इस तरीके से लगा देंगे। तो इसी प्रकार से हम सभी एलईडी में इस पाइप को लगा देंगे। यहाँ पर हमने सभी एलईडी के साथ पाइप को जोड़ दिया है और पाइप जोड़ने के बाद देखिए इस तरीके से दिखाई दे रहा है। यदि पाइप ज़्यादा दूर में खुला हुआ है तो इन दोनों एलईडी को थोड़ा सा आपस में दबा देंगे तो ये पाइप जो है थोड़ा सा अंडा आकार में हो जाएगी। यहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट जो है पूरी तरह से बनकर तैयार है। चलिए एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये जो mobile की battery है इसी की मदद से हम इसको चेक करेंगे। battery के प्लस वाले तार में हम इस तार के लाल वाले तार को जोड़ देते हैं और माइनस वाले तार में काला तार को हम जोड़ देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा प्रोजेक्ट पूरी तरह से बनकर तैयार है और अच्छे प्रकार से जल भी रहा है। अब चलिए इस झालर को हम दरवाजे में लगा देते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं दरवाजे पर इस झालर को लगाने के बाद कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार का झालर बनाकर यदि आप भी अपने दरवाजे पर लगा देंगे तो देखने वाले दंग रह जाएंगे। वो विश्वास नहीं करेंगे कि इस झालर को आपने खुद से बनाया है। यदि आप चाहें तो इसी प्रकार का झालर बनाकर दरवाजे पे भी लगा सकते हैं और नहीं तो चाहें तो दीवार में भी टांग सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को दीवार में टांग के दिखाता हूँ। देखिए दीवार में टांगने के बाद कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, देखने में गजब का लग रहा है। कोई विश्वास नहीं करेगा कि इस झालर को हमने खुद से बनाया है। सब यही सोचेंगे कि आपने कहीं से ख़रीदा है। तो उम्मीद है हमारा बनाया हुआ झालर आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि आपको ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।